जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले महीने Dainik Bhasker काफ़ी ज़्यादा चर्चा में बना हुआ था। चर्चा का कारण बहुत अच्छा नहीं था, क्योंकि कुछ रेड Dainik Bhasker के ऊपर पड़ी थी, जिसके बाद ये कहा जा रहा था कि भाई सरकार इसलिए इस प्रकार की रेड्स कंडक्ट कर रही है कि Dainik Bhasker पब्लिक की आवाज़ बनकर सरकार से सवाल कर रहा है और वही बात सरकार को अच्छी नहीं लग रही है। लेकिन इसी के साथ साथ ये मामला ख़त्म हुआ, लोगों ने इसके बारे में बात करना बंद करी। अब अफगानिस्तान का मामला सामने है, तालिबान की क्रूरता सभी लोग देख रहे हैं, हिंदू हों चाहे सिख हों चाहे भले और देशों के लोग भी हों, वहाँ से भाग रहे हैं, निकलना चाहते हैं, बस कुछ भी करके वो लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि वो लोग अफगानिस्तान से निकल जाएं। ऐसे में कई सारे धमाके हो रहे हैं, हमले हो रहे हैं, जिसमें लोगों की मृत्यु भी हो रही है। तो ऐसे में अफगानिस्तान की जो स्थिति है वो देखते ही मतलब समझ में आता है कि वहाँ पर किस प्रकार का शासन अब चलने वाला है। लेकिन इन सभी चीज़ों के बीच में कुछ और बातें हैं जो कि निकल कर सामने आ रही हैं और ऐसे में Dainik Bhasker की जो एक रिपोर्ट सामने आई जिसमें कि उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही जो कि शायद आपको सुन के थोड़ा सा अटपटा लगेगा, मतलब आपको सही लगे या गलत लगे की बात नहीं, पर आपको अटपटा ज़रूर लगेगा। दरअसल इस रिपोर्ट में कहा गया कि जो हिंदू और सिख अपनी दुकानों को छोड़कर यहाँ से भाग गए हैं अफगानिस्तान से, अब उनका कारोबार संभाल रहे हैं, ध्यान रखिएगा संभाल रहे हैं वहीं पर रहने वाले मुसलमान, जो कि उनके मतलब हिंदू और सिखों के वापस आने पर उनका कारोबार उनको लौटा देंगे। कुछ इस तरह का संक्षिप्त में बात था। अब हम इस रिपोर्ट में जान लेते हैं कि पूरी तरीके से क्या बात थी जो कि कही गई है। भारत में मेन स्ट्रीम मीडिया ने हमेशा से इस्लामी कट्टरपंथियों के लिए नरम रुख अख्तियार किया है। Dainik Bhasker भी उन्हीं में से एक है। रविवार उनतीस अगस्त को इसने चौंकाने वाला दावा करते हुए एक रिपोर्ट प्रकाशित करी। रिपोर्ट में कहा गया कि अफगानिस्तान के जलालाबाद में अब कोई हिंदू सिख नहीं है, वो अपना घर कारोबार छोड़कर यहाँ से चले गए हैं, लेकिन उनके और मुस्लिम समुदाय के बीच संबंध इतने मजबूत हैं कि उनके लौटने तक वे उनका कारोबार संभाल रहे हैं। ये बात पढ़ के मुझे काफ़ी ज़्यादा हंसी भी आई थी जब मैंने न्यूज़पेपर में ये Article पढ़ा था। हम यहाँ पर अफगानिस्तान और तालिबान के मामले पर गंभीर हैं। वहीं भास्कर चाहता है कि हम उसकी इस रिपोर्ट पर विश्वास करें। उन्होंने एक मुस्लिम व्यक्ति को ये कहते हुए भी कोट किया कि मैं क्लिनिक के मालिक को रोज़ यहाँ के हालात की अपडेट देता हूँ, हमें यकीन है कि हालात सुधरेंगे तो वे लौट आएंगे। अब तक मतलब जब तक वो आ नहीं जाते तब तक उनका कारोबार बंद नहीं होने देंगे। इस रिपोर्ट के मानने के बाद मानो भारतीय हिंदी अखबार इस कोरी कल्पना में पूरी तरह से डूब गया कि भास्कर के इस रवैये को लेकर यहाँ मीम्स का उल्लेख करना आवश्यक है। जैसे कि ये एक मीम काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ जिसमें लिखा हुआ था कि are you really taking care of the business of Afghan Hindus and Sikhs until the return. इसको लेकर ये शख्स हंसता हुआ नजर आया। जाहिर सी बात है कई सारे जो मीम्स हैं इसके ऊपर वायरल हुए थे, लेकिन मीम एक शो टाइम डॉक्यूमेंट्री का स्क्रीनशॉट है जहां पत्रकार तालिबान से पूछती है कि क्या उनके शासन में अफगानिस्तान में लोकतंत्र होगा और महिलाओं को वोट देने की अनुमति मिलेगी। लेकिन ये बात Dainik Bhasker की रिपोर्ट पर काफ़ी हद तक लागू भी होती जिस तरह की बातें उन्होंने करी हैं। ये हम सभी जानते हैं कि अफगानिस्तान में अफगान हिंदुओं और सिखों की संपत्ति के साथ क्या हो रहा है। स्थानीय निवासियों द्वारा उनकी देखभाल के नाम पर उन पर कब्जा किया जा रहा है। जो हमें दिखाया जा रहा है वो वास्तविकता से ठीक उलट है। मीडिया अफगान हिंदुओं सिखों पर किए गए जुल्मों पर मरहम लगाने की बजाय उस पर नमक छिड़कने का काम कर रही है। क्या किसी को सच में विश्वास है कि एक बार फिर से अफगानिस्तान में जीवन सामान्य हो सकेगा? क्या अफगान हिंदू और सिख अफगानिस्तान लौट पाएंगे? और अफगानिस्तान के संदर्भ में काम डाउन का अर्थ क्या है?
देश में पिछले चार दशकों से भी अधिक समय से यहाँ पर गृहयुद्ध चल रहा है। क्या भारत आया कोई सिख या हिंदू कभी वापस जा पाया? वो भी क्यों ही जाना चाहेंगे? दीवार पर स्पष्ट लिखा हुआ है, फिर भी मीडिया हमें मूर्ख बनाने में तला हुआ है। यहाँ जो हो रहा है वो कोई नई बात नहीं है। जब जब इस्लामी आक्रमण हुए हैं तब तब हिंदुओं को पलायन करने के लिए मजबूर किया गया है। उनकी संपत्तियों पर उनके पड़ोसियों और उन लोगों ने कब्जा कर लिया है जिनके बारे में वो सोचते थे कि उनके साथ अच्छे संबंध हैं। कश्मीर में हुआ, बांग्लादेश में हुआ और अब अफगानिस्तान में ये सब हो रहा है। मीडिया निश्चित रूप से ये सब जानता है, इसके बावजूद उसका इस तरह से दावे करना विश्वासघात है। वे इस तरह के हास्यास्पद लेख लिखने से बच सकते हैं। ध्यान दें, जब भी इस्लामिक चरमपंथ दुनिया में कहीं भी हिंसा और नफरत फैलाता है तभी मीडिया किसी न किसी तरह से उन्हें दुनिया वालों की नफरत से बचाने के लिए हास्यास्पद बकवास करने पर आमदा हो जाते हैं। यह अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के दौरान ज़्यादा देखने को मिलता है। भारतीय मीडिया इसे अपने नज़रिए से लोगों को दिखाने का प्रयास कर रही है। उदाहरण के लिए एनडीटीवी ने तालिबान के प्रवक्ता को अपने एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए मंच प्रदान किया। उसी समय भारतीय लिबरलों ने एक संवाददाता सम्मेलन आयोजित करने के लिए जिहादी संगठन की सराहना भी करी। इस प्रकार ये बिल्कुल भी आश्चर्य की बात नहीं है कि तालिबान पर प्रोपेगेंडा को फैलाने वाले उद्योग ये भी मानता ये भी मानता है कि अफगानिस्तान में कैसे स्थानीय मुसलमान अफगान सिख हिंदुओं की संपत्तियों की देखभाल कर रहे हैं। अब प्रमाण के लिए देखिए, मैं आपको कश्मीरी पंडितों का एग्जाम्पल दे सकता हूँ। पाकिस्तान से और भारत से जो विभाजन हुआ था उस समय लोगों का जो मतलब एक से दूसरी तरफ जाना हुआ था उसका एग्जाम्पल दे सकता हूँ। बांग्लादेश से जो लोग इधर आए थे उनका एग्जाम्पल दे सकता हूँ। एग्जाम्पल में कमी नहीं है। कश्मीरी पंडितों के घर हथिया लिए गए थे जब उनका वहाँ से एक्सोडस हुआ था उस समय, मतलब उनके घर वो बेचना चाह रहे थे पर बेचने नहीं दिए गए, उनके कारोबार हड़प लिए गए। तो एक दो बातें नहीं है, कई सारी बातें हैं। ऐसे में इस तरह का ऐसे में इस तरह का लेख प्रकाशित करके इस तरह की बातें करना ये अपने आप में ही एक, कैसे समझाऊं मैं आपको, एक बहुत ही मूर्खतापूर्ण बात लगती है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपका इस विषय पर क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।